Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 16 जनवरी 2021 के हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय current affairs के बारे में। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको बता दें, हमारी टीम के द्वारा वार्षिक current affairs की किताब लॉन्च कर दी गई है। इस किताब को आप Elite Study co dot in website में जाके इसके डिस्क्रिप्शन में जाके कंटेंट्स देख सकते हो, कितनी महत्वपूर्ण यह किताब है। पहला प्रश्न है, हाल ही में ट्रंप प्रशासन द्वारा किस देश को आतंकवाद प्रायोजन राज्य की श्रेणी में रखा है? बांग्लादेश, क्यूबा, श्रीलंका या फिर पाकिस्तान? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है क्यूबा। आपको ज्ञात होगा जो डोनाल्ड ट्रंप थे, इनका संबंध रिपब्लिकन पार्टी से था और हाल ही में जो वहाँ पे चुनाव हुआ है उसमें जो बाइडेन है जो कि डेमोक्रेटिक दल से संबंध रखते हैं, उनको बहुमत मिला है और कुछ ही दिनों में ओथ लेके अमेरिका के राष्ट्रपति बनने वाले हैं। हाल ही में फ्रांस द्वारा 11 जनवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चौथे वन प्लेनेट समिट की मेज़बानी की, इसका विषय क्या था? ब्राइट फ्यूचर के लिए एक साथ कार्य करें, यंग भारत को प्रोत्साहन करें, प्रकृति के लिए एक साथ कार्य करें या विश्व में शांति स्थापित करें। तो इसकी थीम थी प्रकृति के लिए एक साथ कार्य करें। यह प्रश्न हमारा एच एस अलाइड और एन टी की परीक्षा से प्रेरित है। इसी तरह के प्रश्न हमें इस तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलते हैं। The population myth, Islam family planning and politics in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको बता दें इस किताब के जो लेखक है उनका नाम है डॉक्टर एस वाई कुरैशी। देखिए ये पूर्व में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी रह चुके हैं और काफ़ी आप इनके आर्टिकल्स भी ट्रिब्यून अखबार में पढ़ते रहेंगे। काफ़ी सजग और स्टिक भाषा के, के माध्यम से लेखन का कार्य करते हैं। वर्ष 2021 का केंद्रीय बजट सत्र का आयोजन होगा। तो देखिए जो केंद्रीय तीन तरह के बजट होते हैं, देखिए एक होता है हमारे पास बजट सत्र, और बजट सत्र के बारे में याद रखिएगा इसमें राष्ट्रपति का संबोधन भी होता है और ये नव वर्ष का प्रथम सत्र होता है। इसके बाद देखिए फिर आपको आगे एक ग्रीष्मकालीन सत्र मिलता है और एक शीतकालीन सत्र रहता है। तो तीन सत्रों का आयोजन होता है हमारी पार्लियामेंट में, जो कि दो सदनों से लोकसभा और राज्यसभा से बनती है। तो जो इस वर्ष का प्रस्तावित बजट सत्र है उसके लिए डेट अनाउंस की गई है उनतीस जनवरी से आठ अप्रैल के बीच में इसका आयोजन होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। देखिए तिथियां भी आपको याद रखनी, जब आपका बजट आएगा तो हमारी टीम आप लोगों के लिए उसके संक्षिप्त नोट्स की एक किताब भी लॉन्च करती है, जिसमें आपको हिमाचल प्रदेश का बजट, केंद्र सरकार का बजट, इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा आपको हिमाचल प्रदेश सरकार का, केंद्र सरकार का। यदि आप पिछली चीज़ें पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि एक वर्ष पुराना भी हमें पढ़ना पड़ता है सरकार का विजन क्या था, तो उसके लिए आप हमारी website Elite Study co dot in से उसे प्राप्त कर सकते हो। उनतीस जनवरी को संसद में के केंद्रीय कक्ष के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन में राष्ट्रपति का अभिभाषण के साथ होगी। एक फरवरी को दो हज़ार इक्कीस को केंद्रीय बजट पेश किया जाएगा। और इस पर देखिए देखना भी दिलचस्प है, कोरोना काल में किस तरह का बजट रहेगा, क्या सरकार इकोनॉमी को दोबारा से रिवाइव करवाने के लिए किस तरह की यहाँ पे हथकंडे अपनाती है, काफ़ी दिलचस्प होने वाला है बजट।
बीसवीं पशु जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो जी जो बीसवीं पशु गणना थी ये हुई थी वर्ष 2019 में, याद रखिएगा। इस तरह के प्रश्न भी हमें हिमाचल प्रदेश के विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलते हैं। <clears throat> भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? साधारण सा प्रश्न है लेकिन है बहुत काम का, याद रखिएगा। 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है और 15 जनवरी 2021 को भारतीय सेना का तिहत्तरवां दिवस मनाया गया। थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा ये सेना दिवस कब से इसकी मनाने की परंपरा शुरू हुई थी। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मकर संक्रांति के अवसर पर परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा शुरू की है? देखिए इतना महत्वपूर्ण प्रश्न है और मैं आपको गारंटी देता हूँ किसी न किसी परीक्षा में प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा। जो मेरा ये अनुभव आप लोगों के साथ मैं इसको साझा कर रहा हूँ। तो आपको बताना है परशुराम कुंड तीर्थ यात्रा किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश या मध्य प्रदेश। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अरुणाचल प्रदेश के द्वारा शुरू की गई है परशुराम कुंड यात्रा, याद रखिएगा। हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति में दो बार महाभियोग का सामना करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन बने हैं? Barack Obama, Bill Clinton, Joe Biden या फिर डोनाल्ड ट्रंप। तो ये रिकॉर्ड बना है डोनाल्ड ट्रंप के नाम। भारतीय सशस्त्र <coughs> बल वयोवृद्ध दिवस कब मनाया जाता है? 14 जनवरी, 15 जनवरी, 16 जनवरी या 17 जनवरी। तो ये दिवस मनाया जाता है 14 जनवरी को, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में डी प्रकाश राव का निधन हो गया, इन्हें भारत सरकार द्वारा किस पुरस्कार से सम्मानित किया था? पद्म पुरस्कार, भारत रत्न पुरस्कार, राष्ट्रीय एकता पुरस्कार या फिर पद्मश्री पुरस्कार। तो इन्हें देखिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही उत्तर है, पद्मश्री पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था। <clears throat> आगे डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में। पहला प्रश्न है, मनरेगा के अंतर्गत प्रदेश भर में सर्वाधिक धनराशि खर्च करने वाली मुरहाग पंचायत को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? उत्कृष्ट पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ पंचायत पुरस्कार या फिर भारत निर्माण पुरस्कार या स्कॉच अवार्ड, जिसे Skoch order of merit certificate भी कहा जाता है, इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो देखिए आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर है option number D, Skoch award से इस पंचायत को सम्मानित किया जाएगा। और देखिए आप इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ी के सुनिए से आपको कितना महत्वपूर्ण कार्य लगेगा। विकासखंड गोहर के अंतर्गत मुरहाग पंचायत ने एक करोड़ से अधिक की राशि व्यय कर मनरेगा पार्क का निर्माण किया है। केंद्र सरकार मुरहाग पंचायत को स्कॉच अवार्ड यानी Skoch order of merit certification जारी कर कर सम्मानित करेगी। इतना महत्वपूर्ण कार्य इस पंचायत के द्वारा किया गया है और इस बार पंचायती राज के चुनाव भी हमारे प्रदेश में चल रहे हैं। तो ऐसा अनुमान है हमारा कि किसी परीक्षा में आप बैठेंगे तो दो से तीन प्रश्न आपको पंचायती राज से देखने को जरूर मिलेंगे।
राज्य स्तरीय गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन कहाँ पर होगा? तो देखिए इसका आयोजन होगा रिज मैदान शिमला पे। और देखिए जो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय जी, ये राज्य स्तरीय जो गणतंत्र दिवस है इसकी अध्यक्षता करेंगे रिज मैदान शिमला पे। और आपको ज्ञात होगा 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हमारा हिमाचल प्रदेश भी अस्तित्व में आया था, तो 25 जनवरी को हम स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करेंगे। केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर द्वारा भारत के राष्ट्रीय उद्यानों और वन्यजीव अभयारण्यों के प्रबंधन प्रभावशाली मूल्यांकन रिपोर्ट के मुताबिक देश के पांच सबसे अच्छे प्रतिबंधित संरक्षित क्षेत्रों में हिमाचल प्रदेश के कितने संरक्षित क्षेत्रों को स्थान मिला है? एक, तीन, चार या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए हिमाचल प्रदेश के तीन संरक्षित क्षेत्रों को यहाँ पे स्थान दिया गया है। ये कौन कौन से है याद रखिएगा, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है और दूसरा है तीर्थन वन्यजीव अभयारण्य और या दूसरा है तीर्थन वन्यजीव अभयारण्य और थर्ड है सैंज वन्यजीव अभयारण्य। याद रखिएगा कितना ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका पता आपको लग जाएगा किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। अपने हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान को इतना मजबूत कीजिए, किसी परीक्षा में आप बैठें तो आपकी जो हिमाचल प्रदेश का स्कोर है शत प्रतिशत के करीब ही होना चाहिए। तो आप Elite Study टीम की हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है, काफ़ी बेहतरीन किताब है। इस किताब की आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे Elite Study को डॉट इन पर। विभिन्न तरह की किताबों के लिए आप इस वेबसाइट का विजिट कीजिए। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.